नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों मैं करुणा ये वीडियो लेकर के आई हूँ RBSE राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के students के लिए। और बेटा इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के बच्चे पढ़ेंगे अपने चित्रकला सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर तीन मुगल लघु चित्रकला शैली। बेटा इस चैप्टर पर कुछ पाठ्यपुस्तक प्रश्न और उनके आंसर यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अलावा बेटा मैं दो वीडियो और RBSE चित्रकला पर बेस्ड अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें कि इससे पहले वाली जो वीडियो है वो चैप्टर नंबर दो राजस्थानी लघु चित्रकला शैली पर है और इसके अलावा एक वीडियो आपका चित्रकला का ओवरऑल सिलेबस उसके अंदर मैंने दिया हुआ है। क्या आपका exam pattern होगा, कितने नंबर का पेपर आपका आएगा, कौन से पेपर आ, कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, उसकी डिटेल वहाँ पर दी गई है। तो बेटा उन दोनों वीडियो का जो लिंक है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से उन दोनों वीडियो को देख सकते हैं। बेटा इस चैनल के माध्यम से जो जल्द ही आपका boardexam होने वाला है उसकी पूरी तैयारी मैं इस चैनल पर कराऊंगी। तो अगर आप शिक्षा प्रवाह पर नए हैं, आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप अपने boardexam में बेहतरीन मार्क्स लेकर के आ सकें। वीडियो बेटा अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो बेटा शुरू कर लेते हैं अभी आपका कुछ क्वेश्चंस चैप्टर नंबर तीन पर, जिसमें बेटा सबसे पहला प्रश्न है आपका, मुगल चित्रशैली का विकास कब हुआ? तो बेटा सोलहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य मुगल लघु चित्र शैली का विकास हुआ। क्वेश्चन नंबर दो है बेटा, मुगल शैली किन शैलियों के मिश्रण का स्वरूप थी? तो प्रारंभ में तो मुगल कला पर फारसी शैली का प्रभाव था, उसके बाद भारतीय शैली का प्रभाव आया और अंतिम चरण पर इसमें यूरोपियन कला का प्रभाव भी देखा जाने लगा। क्वेश्चन नंबर तीन है बेटा, बिहजाद कौन था? तो यहाँ पर जो आंसर दिया रहा दिया हुआ है आपको कि अकबर कालीन मुगल चित्रकार था, तो ये बिल्कुल ही गलत है। बिहजाद कौन था? बिहजाद आपका फारसी कलाकार था, जिसको हम पूर्व का राफेल भी कहते हैं, ठीक है, यानी कि ईरानी और फारसी कलाकार था बिहजाद, जिसको पूर्व के राफेल के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर चार, बिहजाद किस शैली का कलाकार था? तो इसका आंसर भी यहाँ पर बिल्कुल गलत दिया हुआ है, ये मुगल शैली का कलाकार नहीं था बेटा, ये था किसका? फारसी और ईरानी शैली का कलाकार। क्वेश्चन नंबर पाँच है बेटा, बाबर ने अपनी आत्मकथा में किस चित्रकार का उल्लेख किया है? तो बाबर ने अपनी चित्रकला में बिहजाद का उल्लेख किया है। क्वेश्चन नंबर छः है, बाबर ने बिहजाद के अलावा किस अन्य चित्रकार का उल्लेख किया है? तो वो है शाह मुजफ्फर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, फारसी शैली का कौन सा कलाकार केश चित्रांकन में पारंगत था? तो शाह मुजफ्फर बालों का चित्रण बहुत अच्छा करता था, ऐसा बाबर ने अपनी आत्मकथा में लिखा है। क्वेश्चन नंबर एट है, फारसी शैली का कौन सा कलाकार दाढ़ी युक्त चेहरे बनाने में निपुण था? तो इस चित्रकार का जिक्र यानी कि बिहजाद का जिक्र भी बाबरनामा में बाबर ने किया है। बाबर के बारे में बेटा अगर मैं बताऊं तो बाबर एक ऐसा आ, मतलब मुगल शासक था, मतलब बाद में मुगल शासक हुआ क्योंकि मुगल साम्राज्य की जो स्थापना है भारत में वो बाबर ने ही की थी। उसको कई भाषाओं का ज्ञान था, ठीक है, और उसने जो बाबरनामा है वो तुर्की भाषा में खुद ही लिखी है, उसने किसी इतिहासकार के माध्यम से अपनी बुक को नहीं लिखवाया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है बेटा, हुमायूं ने अपने दरबार में किन दो फारसी चित्रकारों को आमंत्रित किया था? तो हुमायूं कौन है? अब बाबर के बाद बाबर का बेटा आ गया है हुमायूं, ठीक है, और उसने दो फारसी चित्रकारों को आमंत्रित किया, मतलब उसने इंडिया से चित्रकारों को नहीं लिया। बाबर ने बेहजाद और शाह मुजफ्फर के बारे में अपनी आत्मकथा में लिखा और फिर हुमायूं ने वहीं जो उनका प्रांत हुआ करता था, कंट्री हुआ करती थी ईरान, वहाँ से दो कलाकारों को बुलाया। फारस, ईरान और फारस एक ही बात है, कंफ्यूज ना हो। और वो दो कलाकार थे मीर सैयद अली और अबू समझ सिराजी, ठीक है बेटा। अब है क्वेश्चन नंबर टेन, हमजानामा पांडुलिपि का चित्रांकन किसने प्रारंभ करवाया? तो सबसे पहला वाला जो पांडुलिपि ग्रंथ है ना, वो जो था वो था हमजानामा। अगर मुगल आर्टिस्ट और मुगल शासकों ने किसी पहले ग्रंथ की रचना शुरू करी तो वो हमजानामा था। और इसको प्रारंभ करवाया किसने? हुमायूं ने। क्यों? क्योंकि बाबर को तो बहुत ज़्यादा टाइम मिला नहीं हमारे यहाँ पर शासन करने का। छब्बीस में उसने दिल्ली में मुगल साम्राज्य की स्थापना करी 1526 में, और 1530 में उसकी मृत्यु हो गई। और तो उसके बाद 1530 के बाद हुमायूं गद्दी पे बैठा और हुमायूं ने हमजानामा पांडुलिपि का चित्रांकन प्रारंभ करवाया। अब बात आ जाती है बेटा कि ये पांडुलिपि है क्या? तो पांडुलिपि क्या है? मतलब एक ऐसा ग्रंथ या एक इस तरह से लिपिबद्ध करके लिखा जाता है जहाँ मतलब जो डिटेलिंग की गई होती है, जो लिखा गया होता है, उसी पर आधारित कुछ चित्र उसके साथ वहाँ पर बनाए गए होते हैं। जैसे एक तरह से कहानी अगर हम कह लें या आप अपनी चित्रकला की बुक ही देख लो तो उसमें ऐसे थ्योरी में किसी चित्र का उल्लेख किया है और फिर वहीं पे उस चित्र को ऐसे प्रिंट भी किया हुआ है। तो ये चीज़ होती है पांडुलिपि। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है बच्चे, हमजानामा में कितने चित्र निर्मित किए गए थे? तो चौदह सौ चित्र जो हैं वो बनाए गए थे हमजानामा ग्रंथ में। क्वेश्चन नंबर बारह है, रज़मनामा का चित्रण किसकी देखरेख में पूरा हुआ था? तो दसवंत एक भारतीय कलाकार था जो कि अकबर कालीन चित्रकार था, हुमायूं का पुत्र अकबर था। हुमायूं ने भी बहुत ज़्यादा शासन ऐसे इंडिया में नहीं किया क्योंकि उसको शेरशाह सूरी ने हरा दिया था। उसे भी बहुत कम टाइम ही यहाँ पर एज आ एम्परर या फिर शासक रहने के लिए मिला इंडिया में। तो जब रज़मनामा एक हिंदू ग्रंथ था और अकबर ने ही इस नीति को हमारे यहाँ पर शुरू किया था कि मतलब उसने भारतीयों के साथ ऐसे संबंध बनाए थे और क्योंकि उसे यहाँ लगा कि अगर मुझे भारत में बसना है, अगर मुझे भारत में शासन करना है तो मुझे हिंदुओं के साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार रखना होगा। तो इस कारण उसने क्या किया था कि अपने दरबार में पहली बार हिंदू चित्रकारों को भी शामिल किया था। तो अगर देखा जाए तो भारतीय मुगल कला में हिंदुत्व का पुट अगर किसी कलाकार ने डाला है या हिंदुत्व चीज़ों को किसी ने डाला है तो वो दसवंत ने डाला है। और रज़मनामा दसवंत की देखरेख में पूरा हुआ। रज़मनामा था क्या? हमारे यहाँ पर जो महाभारत है, है ना, आप सभी को पता होगा अठारह दिन का युद्ध हुआ था, तो महाभारत जो ग्रंथ है उस ग्रंथ का फारसी में अनुवाद जो करा वो रज़मनामा नाम से किया गया था। आशा करती हूँ बच्चे आपको समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, रज़मनामा में कितने चित्र थे? तो बच्चे रज़मनामा में 169 चित्र रज़मनामा में चित्रकार ने चित्रित किए थे। देखरेख का काम किसने किया था? ऊपर क्वेश्चन में आपने पढ़ा है दसवंत ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, मेडोना एंड चाइल्ड चित्र का निर्माण किस शासक, किस चित्रकार के द्वारा किया गया? तो मेडोना एंड चाइल्ड बेटा ये जहांगीर कालीन चित्र है, ठीक है। क्यों? अकबर के काल पे तो भारतीय प्रभाव आने लगा, मतलब फारसी प्रभाव मुगल कला पर पहले था। अकबर ने भारतीय कलाकारों को यानी कि इंडियन आर्टिस्ट को अपने चित्रशाला में इंक्लूड करवाया, मतलब जगह दी, तो वो दोनों ऐसा हिंदुत्व मुगल कला में फारसी के साथ साथ भारतीय कला का भी समावेश हो गया। अब भी जहांगीर के समय पे क्या हुआ कि यूरोपियन आर्टिस्ट हमारे यहाँ पर आने लगे, ठीक है। तो यूरोपियन प्रभाव जहांगीर के समय पे मुगल कला पर आ गया। तो मेडोना एंड चाइल्ड जो कि यूरोपियन कलाकृति है, ठीक है, उसी की प्रतिकृति यहाँ पर बनाई, किसने बनाई? बसावन ने बनाई, ठीक है। तो अब बसावन किसके समय का कलाकार हो गया? जहांगीर के समय का। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, रज़मनामा किसका फारसी अनुवाद है? तो मैंने अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन बताया था, रज़मनामा महाभारत का फारसी में अनुवाद है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, जहांगीर का सपना नामक चित्र किस चित्रकार ने चित्रित किया? तो जहांगीर का सपना अबुल हसन ने चित्रित किया। बहुत बढ़िया कलाकार था अबुल हसन जहांगीर के समय में। तो नूह का संदूक नामक चित्र की रचना किस चित्रकार ने की? तो उस्ताद मिस्किन ने नूह का संदूक जो था वो चित्रित किया और ये चित्र भी जहांगीर के समय में बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर अठारह, गोवर्धन उठाते कृष्ण चित्र किस पांडुलिपि का भाव है? पांडुलिपि बेटा मैं बता चुकी हूँ आपको क्या है और किस पांडुलिपि का भाग है गोवर्धन उठाते कृष्ण, तो वो है हरिवंश पुराण। हमारे यहाँ अठारह पुराण है, आप लोगों को पता है, उन्हीं में से एक पुराण है हरिवंश पुराण और उसी पुराण में एक चित्र है गोवर्धन उठाते श्री कृष्ण। आप सभी को ये वाली जो मतलब हमारी पौराणिक कथा है, आप सभी को पता होगी, मैं आशा करती हूँ। तो उसी कथा पर आधारित चित्र गोवर्धन उठाते कृष्ण यहाँ पर बनाया है। क्वेश्चन नंबर 19 है, दारा शिकोह की बारात का चित्रण किस चित्रकार ने किया था? तो हाजी मदनी कलाकार थे जिन्होंने दारा शिकोह की बारात चित्र चित्रित की थी। और हाजी मदनी शाहजहां कालीन चित्रकार हैं, जो जहांगीर, अकबर का पुत्र जहांगीर हो गया, जहांगीर का पुत्र हो गया शाहजहां, ठीक है, जो शाहजहां का पुत्र हो गया दारा शिकोह। सहारा कहा जाता है शाहजहां दारा शिकोह से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे और दारा शिकोह जो थे वो बहुत ही कला प्रेमी थे, लेकिन औरंगजेब ने, क्योंकि औरंगजेब ऐसे कला को बहुत ज़्यादा पसंद करते नहीं थे, तो औरंगजेब ने अपने भाई दारा शिकोह की हत्या कर दी। वैसे उसने अपने सभी भाइयों को मार डाला, लेकिन क्योंकि दारा शिकोह शाहजहां को बहुत ज़्यादा पसंद था, इसलिए उसके मृत्यु के गम में शाहजहां की मृत्यु हो गई। तो क्वेश्चन था हमारा क्या, दारा शिकोह की बारात का जो चित्र है वो किस चित्रकार ने बनाया? तो वो बनाया हाजी मदनी ने। क्वेश्चन नंबर बीस है, जहांगीर के दरबार के मुख्य चित्रकार कौन थे? तो जहांगीर के दरबार के मुख्य चित्रकार थे मिस्किन और इसके अलावा अबुल हसन। हम अबुल हसन को भी नहीं भूल सकते, मिस्किन और अबुल हसन दोनों ही इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट थे जहांगीर काल में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, गोवर्धन उठाते कृष्ण का चित्र कहाँ पर संग्रहित है? तो ये न्यूयॉर्क में है। कौन सा म्यूजियम है? तो Metropolitan Museum of Art New York, जो कि यूएसए में है। ये वाला चित्र जो इसकी मूल कृति है वो वहाँ पर है। इसके अलावा जो इसकी प्रतिकृति है उसको आप राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है बेटा, मुगल काल के में रंगों को कैसे तैयार किया जाता था? तो मुगल काल में पारदर्शी रंगों का प्रयोग होता था। इन रंगों को प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त करके रंग पदार्थों को पीसकर रंग बनाए जाते थे, जो कि अधिक तरह से पत्थर के पत्थर में या फिर डलों के रूप में मिलते थे। जैसे कि हिंगुल से सिंदूरी रंग मिलता था। और ये ये जो है ये थोड़ा सा गलत प्रिंट हो रखा है यहाँ पे, ये है लेपिस लाजली। लेपिस लाजली से बेटा नीला रंग मिलता था। और देखो ये भी बिल्कुल गलत ही प्रिंट है यहाँ पर, ये हिरोंजी है, ठीक है, हिरोंजी से मिलता था पीला रंग। और चूना पत्थर से मिलता था सफ़ेद रंग, चारकोल और काजल से बेटा मिलता था काला रंग, ठीक है। तो ये रंग प्राप्त करते थे इन इन चीज़ों से मुग़ल कला के दौरान, यानी कि मुग़ल काल के दौरान। तो चित्र में विशेष प्रभाव दिखाने के लिए सोने और चांदी के रंगों के साथ सोने और चांदी का छिड़काव उसके ऊपर कर दिया जाता था, जिससे क्या होता था, एक चमक के साथ विशेष प्रभाव उत्पन्न हो जाता था चित्र में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, क्वेश्चन नंबर तेईस है, रेम्ब्रा कौन है? रेम्ब्राट भी बोल देते हैं, रेम्ब्रा कौन है? तो बेटा ये एक यूरोपियन चित्रकार है और कहा जाता है कि ये मुगल कला से प्रभावित था, यहाँ की रेखाओं की वो नकल करता था, है ना।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है बेटा, पक्षी स्टैंड पर बाज नामक चित्र के चित्रकार कौन है? इस पे भी बहुत बढ़िया सी कहानी है। तो पक्षी जो ये बाज नामक जो चित्र है वो मीर मंसूर ने ऐसे चित्रित किया है और ये जो बाज है वो जहांगीर को भेंट में मिला था, जो उसका बहुत प्यारा बाज था। इसको एक बिल्ली ने खा लिया था, जिसको ये बांध के रखता था पालतू कुत्ते की तरह। तो जैसे कुत्ते पाल लेते हैं, बिल्ली पाल लेते हैं, ऐसे इसने इस बाज को पाला हुआ था। तो इसको एक दिन ऐसे बिल्ली ने खा लिया, तो जिसकी याद में उसने मीर मंसूर से इस बाज को चित्रित करवाया था। और जब इस बाज को मीर मंसूर ने चित्रित किया था तो उस पर लिखा भी था बहरी बाज करके। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, किस मुगल शासक के काल को चित्रकला का स्वर्ण युग कहा जाता है? तो बेटा जहांगीर के काल को चित्रकला का स्वर्ण युग कहा जाता है। अकबर ने मुगल कला की नींव डाली। देखो बेटा, मुगल शासन की नींव किसने डाली? मुगल शासन स्थापित किया किसने? बाबर ने। ठीक है, फिर बाबर भी चार साल रहा, उसको भी इतना टाइम नहीं मिला। फिर हुमायूं भी बहुत ज़्यादा ऐसे संघर्ष में ही रहा, वो हारता रहा और बहुत कम उसको ऐसा एम्परर भारत में रहा वो। तो इस कारण उसका भी चित्रकला में उतना वो नहीं योगदान दे पाया जितना वो चाहता था। लेकिन अकबर ने बहुत लंबे समय तक हमारे यहाँ पर शासन किया है, तो अकबर ने मुगल कला की नींव डाली और अकबर ने नींव डाली और उसको बहुत अच्छे से पोषित किया, या फिर उसका स्वर्ण युग एक तरह से कहें या बहुत अच्छा समय, चरम समय अगर मुगल कला का कहें तो वो जहांगीर लेकर के आया। और उसके बाद शाहजहाँ की जो रुचि थी वो चित्रकला में कम होकर के स्थापत्य में चली गई। तो चित्रकला के लिहाज से अगर स्वर्ण युग मुगल कला का कहा जाए तो जहांगीर, और स्थापत्य की दृष्टि से अगर स्वर्ण युग कहा जाए तो शाहजहाँ यहाँ पर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है बेटा, अकबरकालीन चित्रकला पर किस शैली का प्रभाव था? तो अकबरकालीन चित्रकला पर भारतीय और फारसी कला का प्रभाव था, मैं ऊपर एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है बेटा, नूह का संदूक है ना, जिसको जहाज भी बोलते हैं, नामक चित्र वर्तमान में कहाँ पर संग्रहित है? तो बेटा ये है Freer gallery of art Washington, जो कि यूएसए में है, वहाँ पर ये वाला चित्र सुरक्षित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, मुगल शैली में गोवर्धन पर्वत उठाए हुए कृष्ण का चित्र किस चित्रकार ने बनाया? तो ये है उस्ताद मिस्किन ने। इससे पहले मैं बता चुकी हूँ कि ये वाला चित्र कहाँ पर सुरक्षित है। तो बेटा आप सब लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि गोवर्धन पर्वत उठाए हुए चित्र कहाँ पर सुरक्षित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, आवर ग्लास, आवर ग्लास यानी जिसको हम घड़ी भी कह सकते हैं, पर विराजमान जहांगीर चित्र किस चित्रकार ने निर्मित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा कि विचित्र नामक चित्रकार था। जहांगीर कालीन चित्र है बेटा, और जहांगीर कालीन ही चित्रकार है विचित्र। तो विचित्र ने इस चित्र को चित्रित किया था और इस चित्र को हम जान सकते हैं किस नाम से, समय सूचक यंत्र पर विराजमान जहांगीर। ठीक है, ये इस चित्र का दूसरा नाम है, इस नाम को भी आप जरूर याद कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, तैमूर के घर के राजकुमार नामक चित्र किस चित्रकार ने चित्रित किया? तैमूर के घर के राजकुमार, ठीक है, ये चित्र बनाया, चित्रित किया आबुद समद सिराजी ने।
अब आप लोगों को एक होमवर्क और है, अबुल समद सिराजी किस मुगल शासक के समय का चित्रकार है? इसका जवाब आप मुझे देंगे कमेंट बॉक्स में। तो ये हो गए आपके थर्टी क्वेश्चन। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। शिक्षाप्रवाह पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो शिक्षाप्रवाह को सब्सक्राइब जरूर करें।